Hey everyone, welcome to Study IAS. दोस्तों, आपका बहुत कम समय लूंगा और इस कम समय के अंदर आपके एक बड़े सवाल का जवाब दूंगा आप लोगों को। आप लोग YouTube पे बाकी सब जगह पर एक ही सवाल सर्च कर रहे हो कि क्या यूपीएससी का जो प्रिलिमिनरी एग्जामिनेशन
27th ऑफ जून 2021 को होने वाला है,
क्या यूपीएससी उस एग्जामिनेशन को भी पोस्टपोन करेगा? ये सवाल आपका इसलिए भी बिल्कुल जायज है क्योंकि कोरोना वायरस के केसेस काफी ज्यादा बढ़ रहे हैं। रिसेंटली विद इन 24 आवर्स हम लोगों ने 4 लाख केसेस को क्रॉस किया। देश के अंदर वैक्सीनेशन ड्राइव ऑल्दो चालू है, पर वैक्सीन्स हमारे पास इक्विटेबल मात्रा में अवेलेबल नहीं है। काफी सारी स्टेट पब्लिक सर्विस कमीशन अपनी अपनी अनाउंसमेंट कर रही हैं कि ये वाला एग्जाम हम लोगों ने पोस्टपोन कर दिया है, इसकी अगली डेट अब आएगी। और यूपीएससी भी ने भी रिसेंटली जो नाइन्थ ऑफ मई 2021 को epfo का रिक्रूटमेंट एग्जामिनेशन होने वाला था, उस एग्जामिनेशन को भी फर्दर नोटिस तक डेफर कर दिया। तो क्या यूपीएससी, क्या यूनियन पब्लिक सर्विस कमीशन अपने सिविल सर्विसेज एग्जामिनेशन जिसका प्रिलिमिनरी एग्जामिनेशन
27th ऑफ जून 2021 को होने वाला है,
क्या उसको भी पोस्टपोन करेगा? नाउ अब आपको कुछ चीजें प्रैक्टिकली समझनी पड़ेगी कि जब बिल्कुल सेम काइंड ऑफ सिचुएशन पिछले साल थी, अगर मैं पिछले साल के नोटिफिकेशन के बारे में बात करूं तो गाइस पिछले साल थर्टी फर्स्ट ऑफ मई 2020 को यूपीएससी का प्रीलिम्स एग्जामिनेशन 2020 होने वाला था। यूपीएससी ने एंड मोमेंट तक वेट किया और फोर्थ ऑफ मई 2020 को department of personnel and training as well as UPSC ने हम सबको इस चीज के बारे में सूचना दी थी कि अगली डेट तक एग्जामिनेशन को शिफ्ट किया जा रहा है। मतलब आप एक चीज गारंटी से एक एक्सपेक्टेशन लगा सकते हो कि मई में एग्जाम था तो यूपीएससी ने मई में ही अनाउंसमेंट करी, और जब मई में अनाउंसमेंट हुई थी फोर्थ ऑफ मई को, उससे पहले फर्स्ट ऑफ मई को भारत सरकार ने फर्दर लॉकडाउन के लिए नोटिफिकेशंस निकाले थे। अब अगर आप ये सोचो कि अभी से ही सरकार या अभी से यूपीएससी आपको ये बता दे कि एग्जामिनेशन कब होने वाला है, तो उस चीज को सोचना अभी के टाइम पे बिल्कुल बेकार है। आप लोग यूट्यूब पे सर्च कर रहे हो, आप लोग गूगल पे सर्च कर रहे हो, आप लोग मुझे मैसेज कर रहे हो, अपने और टीचर्स को मैसेज कर रहे हो, भाई मैसेज करने का कोई फायदा नहीं है क्योंकि किसी को भी नहीं पता है कि आगे क्या होगा।
तो अगर 27th ऑफ जून को आपका एग्जामिनेशन है तो आपको
फर्स्ट वीक ऑफ जून तक वेट करना पड़ेगा। हमें सिचुएशन देखनी पड़ेगी।
अभी मई का पूरा महीना है, लेट अस सी कि मई के अंदर किस तरीके से जो केसेस हैं उनको सरकार हैंडल करती है। वैक्सीन्स भी आ रही हैं, बाहर से भी हम लोगों ने काफी सारी वैक्सीन्स मंगाई हैं, मेडिकल एड मंगाए हैं, वो सब चीजें इंप्लीमेंट होंगी धीरे-धीरे। पर इस एक सवाल की वजह से आप अपनी लय ना छोड़ें पढ़ाई की, क्योंकि काफी सारे स्टूडेंट्स अपनी पढ़ाई की लय छोड़ रहे हैं। भाई देखो, पढ़ाई आपको करनी है, अब चाहे पेपर जून में हो या किसी भी कारणवश वो शिफ्ट हो जाए, मोस्ट प्रोबेबली यूपीएससी इसको अवॉइड करने की ही कोशिश करती है जब तक कि एक एंड सिचुएशन नहीं आ जाती। So you need to wait till the first week of June, तभी सारी चीजें क्लियर हो पाएंगी। तब तक आप बिल्कुल भी इन सब चीजों के बारे में मत सोचो, अपनी तैयारी में लगे रहो। बहुत सारे स्टूडेंट्स ये कह रहे हैं कि सर अगर पेपर शिफ्ट हो जाता है तो चलो मेंस की तैयारी कर लेते हैं। अभी समय है प्रीलिम्स के ऊपर अपने गियर को शिफ्ट करके रखने का, टेस्ट सीरीज सॉल्व करने का। और अगर अभी भी अगर आपको कोई भी डाउट हो और अग-, अभी भी अगर आप लोग मुझसे यही सवाल बार-बार पूछना चाह रहे हो कि सर पेपर शिफ्ट होगा कि नहीं होगा, तो guys you need to wait till first week of June. तब तक प्लीज इस सवाल के पीछे मत पड़ो, अपना ध्यान मत भटकाओ। यह समय आप लोगों के लिए बहुत ज्यादा क्रूशियल है। प्रिलिमिनरी एग्जामिनेशन की तैयारी अपनी तरफ से पूरी रखो और इस सवाल को गूगल वगैरह पे इधर-उधर सर्च करना अभी छोड़ दो, क्योंकि जो लोग पढ़ाई कर रहे हैं उनके पास समय नहीं है इस सवाल को सर्च करने का, और जो लोग इस सवाल को सर्च कर रहे हैं वो कहीं ना कहीं अपनी पढ़ाई को कॉम्प्रोमाइज कर रहे हैं। अपनी सुरक्षा अपने हाथ है दोस्तों, मास्क वगैरह पहन के रखो, सैनिटाइजर का बढ़िया तरीके से इस्तेमाल करो। वैक्सीनेशन ड्राइव चालू हो गई है, वैक्सीन लगवाना भी बिल्कुल मत भूलना। और पढ़ाई से रिलेटेड कोई भी डाउट हो, कोई भी दिक्कत हो, नीचे मेरे INSTAGRAM, Telegram, बाकी सब चीजों के लिंक्स हैं, नीचे जाकर आप लोग मुझे पर्सनली मैसेज कर सकते हो। I will be happy to help you out. Bye bye, take care.